तो दोस्तों चलिए बात करेंगे UAE women versus Thailand women के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा। बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम और कुछ ऐसे प्लेयर जिनको कैप्टन वॉइस देना चाहिए, लेकिन काफ़ी कम लोगों ने कैप्टन वॉइस दिया है। तो एक मैच ज़बरदस्त हो सकता है, वीडियो में बने रहोगे तो जीएल भी विन हो सकता है। तो इस मैच का आपको वीडियो ध्यान से देखना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि ऐसे ऐसे टॉपिक बताऊंगा, बस छोटा सा आपको कॉम्बिनेशन पे एक दो प्लेयर को इधर से उधर करना है, जीएल विन हो सकता है। कैप्टन वॉइस के लिए तीन से चार ऑप्शन है, लेकिन दो सबसे बेस्ट ऑप्शन मैं बताऊंगा जो आपको पसंद भी आएगा और अच्छा खासा जा सकता है। तो अगर यदि आप इस मुकाबले को खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको जुड़ना, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मैच होते हैं जिनका लाइनअप नहीं आता है, लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ कि आपका भाई लाइनअप ना दे, उनका प्लेइंग इलेवन देता हूँ। कोई न्यूज आता है वो मैं देता हूँ टेलीग्राम पे, साथ ही साथ फाइनल टीम भी देता हूँ। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते हो, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। यहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल जो दिख रहा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे थाईलैंड वोमेन्स के ऊपर, तो यहाँ पर एस टी पोच की बात की जाए यहाँ पर तो देख सकते हो उनतीस रन की पारी, इनके साथ आते हैं एन चंतम एन बुचतम, ये ओडीआई का है, यहाँ पर आप देख सकते हो। इनके अलावे यहाँ पर देखा जाए सी सुतरंग की बात करें, एक विकेट यहाँ पर लगे, एन बुचतम चार विकेट ले, गजब की स्पिन गेंदबाजी करते। एस टी पोच की बात करें दो विकेट ले गए, ओ कमचा पुक्कू की बात की जाए एक विकेट ले गए, एस लाओमी की बात करें एक विकेट ले गए। इनके अलावे आर कॉन्ग को यहाँ पर दो ओवर में एक मेडन के साथ कोई विकेट नहीं मिला। तो यहाँ पर देख सकते हैं एस टी पोच की बात की जाए उनसत्तर रन की पारी, एन चंतम की बात की जाए सैंतीस रन की पारी यहाँ पर खेली है। इनके अलावा विकेट कीपर यहाँ पर चौदह रन, नाम थोड़ा अल्टर है, नाम बोलने में भी दूसरे जैसा लगता है। एन चाई वाई ने यहाँ पर बीस पे पाँच जड़े। तो दोस्तों इनके तरफ से ओपन जो आएगी एन बुचतम लगभग ओपन आ रही है, इनको कैप्टन वॉइस देना चाहिए। इनके साथ आएगी एन चंतम। इनके अलावे देखा जाए ननुमपट की बात की जाए जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन पे है। इनके अलावा ओनिचा की बात की जाए यहाँ पर जो गेंदबाजी करेगी चौदह रन की पारी खेली। इनके अलावा एन चाई वाई कैप्टन बाईस रन, एन चाई वाई ऊपर भी आ जाती है कई बार, ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। गेंदबाजी की ओर देखी जाए तो यहाँ एन बुचतम तीन विकेटें ले गई। इनके अलावे देखा टी पुट्टा हवोंग की बात किया, चार ओवर में इक्कीस रन देकर एक विकेट और किन्हीं को कोई विकेट नहीं मिली। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पर दूसरा स्कोर एन बुचतम फिर से चौबीस जड़े, एन चंतम ने अट्ठासी रन की पारी के लिए क्या गजब की पारी, एन चाईवाई टीम के कैप्टन पंद्रह पे बीस जड़े, तो क्या गजब की ये, और इनकी टीम थोड़ी स्ट्रोंग भी है। एन बुचतम चार विकेटें भी ले गई। इनके अलावा देखा जाए ओनीचा की बात किया दो विकेटें, एस लाओमी ने यहाँ पर दो विकेटें ले गई। तो ये रहा था थाईलैंड का। आप चलिए देख लेते हैं यूएई का। तो दोस्तों आप लोगों को याद होगा यूएई वुमेन्स का मैच दो मंथ पहले या फिर एक मंथ पहले खेला गया, जो मैंने कवर भी किया था मलेशिया के साथ। तो ये आपको याद होगा, ई ओजा ई रोहित नाम से होगा बल्लेबाजी सेक्शन पे, लेकिन ये स्पिन गेंदबाजी भी करवाती है, साथ में बल्लेबाजी भी। टी सतीश इनके सबसे बेस्ट विकेट कीपर है और गजब की पारी खेलती है। इनके लिए केविसा इस सीरीज का हिस्सा नहीं है। खुशी शर्मा स्पिन गेंदबाजी करते, हालांकि इन्हें ऊपर भेजा गया, इतने ऊपर ये आती नहीं है। सी मुगल ओपन आना चाहिए, हालांकि इस मुकाबले पे नहीं आया था। गेंदबाजी सी मुगल एक विकेट, खुशी शर्मा एक विकेट एक मेडन के साथ। इनके अलावा नंद कुमार की बात की जाए, चार ओवर में सत्रह रन देकर दो विकेट भी महेश स्पिन गेंदबाजी करवाती है, कोई विकेट नहीं। एस कोट्टी फास्ट गेंदबाजी कराती है, कोई विकेट नहीं। ई ओझा यहाँ पर जो कि ई रोहित के नाम से है, इन्होंने भी स्पिन गेंदबाजी की। तो दोस्तों यहाँ पर जब कटर वुमेन्स के साथ खेला गया तो ई ओझा ई रोहित ने शतक जड़ दिया, 115 रन की धमाकेदार पारी खेली। यहाँ पर गजब का ये शॉट खेलते हैं। टी सतीश पचपन जड़े, केविसा अट्ठाईस, केविसा ड्रीम इलेवन का हिस्सा नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखना है। इनके अलावा गेंदबाजी जब की गई, सी मुगल एक विकेट ले गए, एस कोट्टी ने चार विकेटें ले गए। तो इनके तरफ जो गेंदबाजी एक एक गेंदबाजी रोटेट करना है ना, अभी कॉम्बिनेशन वक्त बताऊंगा, वहां पर ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा। खुशी शर्मा भी महेश में से किसी एक को लेना होगा, दोनों गजब की स्पिन गेंदबाजी करती है। तो दोस्तों ज़्यादा हम लोग स्कोर कार्ड नहीं देखेंगे, सीधे हम लोग चलिए बात करेंगे कॉम्बिनेशन पे। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। फिलहाल अपडेट तो टी शर्ट का ही चल रहा है, सभी भाई ने ले लिया, जो नहीं लिए हो टेलीग्राम चैनल पे वीडियो पिन है, उनकी सहायता से ले सकते हो। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो तो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे T Satish wicket keeping section में काफ़ी बढ़िया। इनके अलावे अगर ये देखा जाए नन्नौपट की बात की जाए तो ये भी ठीक ठाक ऑप्शन है, लेकिन एक विकेट कीपर के साथ जाना चाहोगे टी सतीश ही बेहतर है। ई रोहित को तो पिक करना, एन चाई वाई काफ़ी बढ़िया। के कुमारी का देखो रिकॉर्ड देखा गया उतना खास है नहीं, इस वजह से मैं यहाँ पर एन चंतम को पिक किया हूँ। एन चाई वाई की जगह चाहो तो इनको पिक कर सकते हो। एक घोखले कई बार ये पार्ट टाइम गेंदबाजी ये कर देती है, लेकिन क्या इस मुकाबले में कर पाएगी वो भी थाईलैंड वुमेन्स के सामने, तो थोड़ा सा दिक्कत है। बात है यूएई वुमेन और थाईलैंड वुमेन में मजबूत कौन सी टीम है, तो भैया थाईलैंड की वुमेन्स की टीम मजबूत है।
थाईलैंड वोमेन्स की टीम मजबूत है, मैं बार बार कर रहा हूँ, लेकिन यूएई वोमेन्स भी कम नहीं, लेकिन फिर भी थाईलैंड वोमेन विन करना चाहिए, क्योंकि थाईलैंड वोमेन्स की टीम बांग्लादेश वोमेन्स को हरा दी, जो कि बांग्लादेश वोमेन्स की टीम थोड़ी अच्छी होती है। तो फिलहाल के लिए ये टीम है हमारा, यहाँ पर एस टी पोच को यहाँ पर पिक किया, स्पिन गेंदबाजी करती है, लेकिन लास्ट के कुछ मैच से ये गेंदबाजी नहीं कर रही, तो जो चाहो तो बड़ा रिस्क ले सकते हो इनके ऊपर। वैसे काफ़ी अनुभवी है, पहले ये काफ़ी बढ़िया करियर रिकॉर्ड भी बढ़िया। सी मुगल ओपन आती है, साथ में आपको फास्ट गेंदबाजी चार ओवर करके देगी, ये बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन भास के लिए। इनके अलावा श्री सुतरंग की बात की जाए, ये भी लास्ट के तीन चार मैच से गेंदबाजी नहीं कर रहे, हो सकता है कमजोर टीम के खिलाफ खेल रही थी तो एस टी पोच और सुतरिंग को गेंदबाजी नहीं दे रहा था, क्योंकि गेंदबाज तो काफ़ी दोनों बढ़िया, दोनों बल्लेबाजी भी कर लेते, यानी कुल मिलाकर देखा जाए दोनों एक बेहतरीन ऑलराउंडर है। फिर भी रिस्क लेने में मत डरो, मैं तो बड़े बड़े पे रिस्क लेता हूँ, वो सफल रहता भी है और कई बार लॉस का भी सामना होता है। एन बुचतम हमारा कैप्टन वाइस होने वाला है, ये पीछे आती थी बल्लेबाजी करने के लिए, अब ये ओपन आ रही है, साथ में स्पिन गेंदबाजी करते तो मैं इन्हीं को कैप्टन दूंगा। इस लाओमी गजब की स्पिन गेंदबाजी करते, हर मैच पे विकेट लेने की क्षमता रखती है। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए ओनीचा की बात की जाए, ये भी चार नंबर पे बल्लेबाजी अक्सर आ जाती है, साथ में गेंदबाजी भी करती है, लेकिन गेंदबाजी इनका चार ओवर कंफर्म नहीं रहता है, लेकिन दो से तीन ओवर तो कंफर्म रहता है जहां पर विकेटें ले लेती है। अब बात आती है कि भी महेश को यहां पर पिक किया जाए कि खुशी शर्मा को पिक किया जाए, दोनों गजब के क्वालिटी स्पिनर है, दोनों के ऊपर विचार कर रहा हूँ। कई बार मुझे लगता है भी महेश के साथ जाऊँ, कई बार लगता है खुशी शर्मा के साथ जाऊँ। अगर यदि बल्लेबाजी के नजरिया से देखा जाए तो खुशी शर्मा भी महेश से पहले बल्लेबाजी आ जाती है। इनके अलावा एस्कोटी फास्ट गेंदबाजी करती, अगर यदि शुरुआती विकेटें मिले तो ये अच्छा खासा प्रदर्शन कर सकता है। एक मैच में इन्होंने चार विकेटें भी लेकर आई कटर वोमेन्स के सामने, लेकिन थाईलैंड वोमेन्स के सामने बेहतर करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो एस्कोटी को जीएल पे ट्राई करना। ए नंद आई नंद कुमार की बात करें, ये भी काफ़ी शानदार गेंदबाजी करती है, तो इसके ऊपर भी आपको विचार करना चाहिए। फर्स्ट पे आता है यहाँ पर के शर्मा, दूसरे पे भी महेश, तीसरे पे नंद कुमार, चौथे पे एसकोटी, उसके बाद एम गौड़। तो इसमें से एक प्लेयर को पिक करना हो सकता है, आप इनको अगर चाहो तो ड्रॉप कर दो, लेकिन थाईलैंड वोमेन्स की टीम थोड़ी मजबूत है इसलिए मैं जा रहा हूँ। फिलहाल के लिए भी महेश और यहाँ पर के शर्मा के ऊपर मैं थोड़ा सा सोचूंगा और जो होगा मैं वो पिक कर लूँगा, आप भी अपने साथ कर सकते हो एक एक प्लेयर रोटेट करके। अब बात करें कैप्टन भास की, तो यहाँ पर देख सकते हो कैप्टन का बेस्ट ऑप्शन होना चाहिए एन बुचतम, जो कि ओपन आती है अभी लगभग देखा जाए। दूसरा यहाँ पर ई रोहित होना चाहिए, तीसरा यहाँ पर सी मुगल होना चाहिए, चौथा एस टी पोच, पांचवा सुतरिंग होना चाहिए। इन दोनों भी बेहतर है, लेकिन लास्ट के कुछ मैच से गेंदबाजी नहीं करे, हो सकता है इस मैच में गेंदबाजी ना करे तो दिक्कतें आ सकती है। वैसे मजबूत टीमें करना चाहिए, लेकिन एन बुचतम के बाद ई रोहित गजब की आक्रामक पारी खेलते स्पिन गेंदबाजी, सी मुगल भी ओपन आती है गेंदबाजी करती है, तो ये तीन को ही फिलहाल के लिए मान के चलो ज़्यादा बेहतर रहेगा कैप्टन वाइस। तो फिलहाल के लिए हमारा जो कैप्टन होने वाला वो हमारे यहाँ पर एन बुचतम को और ई रोहित यानी कि ई ओझा को मैंने यहाँ पर वीसी दिया हूँ। फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव कर लो, ये टीम फाइनल बिल्कुल नहीं, फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पे आएगी टॉस के बाद। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे।